साथियों, साइन्स और रिसर्च के समाधानों से अम मिलेट्स और अन्य अनाजों को और विख्सीत करना बहुत जरूरी हैं। मकसद ये कि देश के अलग-अलग हिस्सों में, अलग-अलग जरूरतों के हिसाब से उन्हें उगाया जा सके। आज जिन क्रॉप्स की वराइटी लौच हुई हैं, उनमें इन प्रयासों की जलग भी हमें दिख रही हैं। मुझे ये भी बताया गया है कि इस समय देश में, देड़सों से अधिक क्लस्टरस में, वहां की परिसितियों के मताबिक, क्रिशी तक्नीकों पर प्रयोग चल रहे हैं। साथियों, खेती की जो हमारी पुरातन परंपराय हैं, उसके साथ साथ मार्च टू फ्यूचर, पहले मैंने कहा बेक टू बैजिक, और फिर इसके साथ जोड़ना है, मार्च टू फ्यूचर भी उतना ही आवश्यक हैं। फ्यूचर की जब हम बात करते हैं, तो उसके मूल में आधूनिक टेक्नलोजी हैं। खेती के नए औजार है, आधूनिक क्रिशी मशीनों और उपकरोनों को बढ़ावा देने का प्रयासों का प्रणामा दिख रहा है। आने वाला समय स्मार्ट मशीनों का है, स्मार्ट उपकरोनों का है। देश में पहली बार गाउं की प्रॉपर्टी के दस्तावेत तयार करने में ड्रॉन की भुमी का हम देख रहे हैं। अब खेती में भी आधुनिक ड्रॉन्स और सेंसर्स के उप्योग को बढ़ाना है। इससे खेती से जुड़ा हाई क्वालिटी डेटा हमें मिल सकता है। ये खेती की चुनोतियों से जुड़े रियल टाइम समाधान तयार करने में भी मदद करेगा। हाल में लागू की गई नई ड्रॉन निती इसमें और सहाएक सुद्ध होने वाली है।